मुगल बाशा जहागेर ने अपने पुत्तर खुसरो नाल किसे गल्लों गुस्से हो के सारे देश वीच हुकम कर दिता कि खुसरो नाल कोई वी मेल मिलाप ना करे अत्य नाही कोई इसनू किसे प्रकार्दी सैता देवे इस करके खुसरो दिल्ली तो पाज के काबुल नू जानदा होया गोईंदवाल तो लांग के तरन तरन आप उज्जा ता उसनू पता लगगा की इत्ते सिख तरमदे पंजमे गुरू शिरी गुरू अर्जन देवजी ठैरे होय हन ता गुरुजी ने दर्शन करन वास्ते खु खुसरो लहोर नू चला गया इस गाल दा जदों जाहांगीर नू पता लगगा की गुरू अर्जन देवजी ने मेरे बागी पुत्तर नू आशिरवाद दित्ती है ता उसने इस हुकम अदुल्ली दा उत्तर लेन वास्ते गुरू जी नू लहोर साध पेजिया जाहांगीर बाशादा परवाना पड़के गुरू अर्जन देवजी ने अपना आंत समा आया समझ के अपने सुपुत्तर शिरिहर गोबि सहब जी नू गुरू गद्धी दे दित्ती अते पाई बुड्डा जी पाई गुर्दा जी आदी स्याने सिखानू कारबार दा काम सोप दित्ता इस तरहां सारी सामसमबाल करके अते संगत नू तिर्ज देके गुरू जी अपने नाल पांज सिख पाई जेठा जी पाई पैडा जी पाई बिदी चंद जी पाई लंगाहा जी अते पाई पराना जी नू नाल लेके लहोर पॉँच गई अते एक सिख जीजदा नाम सद्द उसी उसदे कार जा ठैरे दूसरे दिन जदों आपने पांज सिखा नाल गुरू जी जहां गिर्दे दरबार गए तां उसने केहा तुसी मेरे भागी पुत्तर नू आपने पास राख के रसद आते आशिरवा दिता है इसदे जवा विच गुरू जी ने दस्या की खुसरो आते उसदे साथिया ने गुरू दे लंगर गोईदवाल सैव विच पोजन जरूर किता सी पर उना दिना ओहो तरन तारन विच सान। उन्ज पोजन प्राप्त करल लई गुरू नान की जी दे दर उत्ते कोई भी आ सकता है। फकीरां दा दर होन दे कार्ण उते राजा आते रांकदा पेद नहीं किता जान्दा। जहांगीर ने दूसरा स्वाल ए रखिया कि तुआ नू शिरी आद गरंत सैब विच मुहम्मद सैब अते इसलाम दी तारीफ लिखनी होवेगी। गुरूज ने कहा कि इस गरंत विच केवल दरिंग कार इश्वर दी ही विड्याई कि अते जेडी गल तुसां मुहमद सैब दी उस्त ती लिखन वास्ते आखी है ता एहे साड़े वासे दी गाल नहीं। आसी किसे दी प्रसंसा वास्ती इस विच उचेची कोई गाल नहीं लिख सकदे। अते सेख फ्रीद वुखारी जो की पहला वल्लों ही अग बुबुल्ला होये बैठे सान उना दा कैना सी एता बाशा दी तोहीन है अते गुरु जी दियां गल्ला वल्लों बगावत दी बदवु आ रही है इसलिए इना नू माफ नहीं किता जा सकदा। इस प्रकार चाप लोसां दी चंगुल विच फसके बाशा भी गुरु जी उत्ते दुबा पाउन लगगा कि उनानू शिरी आदगरत सैब जी विच हजरत मुहम्मद सैब अते इसलाम दी तारीफ विच जुरूर कुछ लिखना चाईदा है पर गुरु जी ने एहे लिखन लई साफ मना कर दिता बस फिर कीसी दूष्टा नू मोका मिल गया उनाने बाशा नू मजबूर किता की गुरु अरजन देवजी बागी हान जो की बाशा दी छोडी जही गालु नूवी सिविकार करन नू त्यार नहीं इसले इनानू मोत डंड दिता जाना ही उचित है इस बाशा जहागीर ने गुरु जी उत्ते दो लाखर उपे डांड दा अदेश दिता अते आप उत्ते वल्लू परस्थान कर सिंध खेतरवल चला गया बाशा दे चले जान दे बाद दुष्टा ने लहोर दे गवर्नर मुर्तजा खान वल्लों मांग कित्ती की पोह गुरु अ दोश कित्ता ही नई तां डांड क्यूं परिया जावे लहोर दी संगद विच्चूं कुझत अनी सिखा ने डांड दी राशी अदा करनी चाही पर गुरु जी ने सिखा नू मना कर दिता हते केहा की संगद पैसा नीजी कम्मा उत्ते प्रयोग करना दोश है लहोर दे गवर्नर मुर्तजा खान नू चंदू ने कहा की गुरु अरजन देवजी नू मेरे हवाले कर दियो विन्नू उस्तों अपना पुराणा इसाब चुकदा करना है क्योंकि उसने कुझ लोकां दे कहन विच आके मेरी कुडीदा रिस्ता आपने सैब जादे लई मना किता सी हुण मैं दबा पाके रिस्ते नू फेर सविकार कर लेन उत्ते उसनू मुझबूर कार दियो आगा हाते डांडदी राशी खजाने विच एहे जान के जमा करवा दियो आगा कि कुडी नू देहेज दिता है मुर्तजा खान इस प्रस्ताव उत्ते तुरंत सैमत हो गया हते उसने गुरु जीनू चंदू लाल दे हवाले कार दिता इस तरह चंदू लाल गुरु जीनू आपनी हवेली ले आया हते काई टांगविदाना वलू गुरु जीनू मनावन दी कोशिश करन लगा ताकी रिस् प्रशासन दे करोध वल्लूं मुक्ती मिल जावेगी अते मेरा बरादरी विच मान रह जावेगा अते प्रशासन वल्लों भी प्रसंसा प्राप्त होवेगी पर गुरु जी ने उसदी एक नहीं मन्नी अते आपने द्रिड निश्चे उत्ते अटल रहे उसदे कारदा अनाज पानी वी सिविकार नहीं कित्ता केवल एक ही जवाब दित्ता की उनानू संगदा अदेश है कि उसदी पुत्री दे कारदा रिस्ता सिविकार नहीं करना योकि उसने गुरु नान के देवजी दे दर कारणू मोरी किया है अधे खुद नू चुबारा किया है लेकन गुरु गुरुजी नू मनावन लई चंदू ने बोज सारे उल्टे सिद्धे हत कंडे अपनाये। अखीर विच्च ओहो तरा तरा वल्लू तमकी देन लगा पर गाल तादवी बंदी वखाई नहीं दित्ती। बेहद शर्दा रखदी सी गुरुजी लई शर्बत लैके बुजूद होई। अते प्रात्ना करन लगी हे गुरुजी पानी कुबूल करो अते उस दे ससुर नू माफी दान दियो क्योंकि ओ नहीं जानदा कि ओ की गलती कर रहा है। गुरुजी ने उसनू कहा हे पुत्री मैं मजबूर हां संकद अदेश दे कारन मैं एहे पानी कुबूल नहीं कार सकदा। उस्तू अगले दिन स्वेर दे समय जदू सरकारी कोतवाल चंदू दे कोल हाल जानली आयातां चंदू ने एक एक के गुरुजी ने उस दे हवाले कार दित्ता की गुरुजी ने मेरी शर्त नहीं मननी। बस फिर की सी सरकारी दूष्टानू निर्तारत शडियंतर दे उनसार कार्ज करन्दा मोका प्राप्त हो गया ते गुरुजी नू अपनी हरासित विज लैके लहोर दे शाही कीले विच आ गयी। अथे गुरुजी दे नाम फत्वा जारी कार दित्ता। फत्वे विच कहा गया की गुरु अर्जन देव जी डंड दी राशी अधा नहीं कार सके। इस तों पहला की गादा ताजा उत्रय होया चमडा प्रापत होंदा लहोर दे गवर्नर मुर्तजा खान ने चंदू नाल मिलके अपने रचे शडियंतर दे अनुसार गुरु जी नू यातनावा दे के इसलाम सविकार क्राउण दी योजना बनाई। उनाने अनाल पाणी सेव नहीं कित्ता सी अजेहे विच्च सरीर बोध कमजोरी अनुपव करन लगा सी पर गुरु जी ताँ आतम बलदे सहारे अडोल खडे सान। उस्तों अगले दिन फिर गुरु जी ने जदु चंदू दियां गल्ला मनन तो ना कर दिती ताँ चंदू ने पाणी दी इक देग गर्म करा के उस विच गुरु नु बठा दिता। गुरु जी नुँ पाणी दी उबल्दी देग विच बैठा वेख के पाई जेठा जी आदी गुरु जी ने साथी सिखां विच हाहा कार माच गई। गोई गल्ला मननी ताँ उसने एक लो गर्म करा के गुरु जी नुँ उस उपर बठा दिता। गुरु जी दा सरीर शाल्या नाल फुल के बोथ प्यानक हो गया सी। इना अत्याचरां दी सारे शेहर विच दूर दूर तक चर्चा हों लग पई। एह खबर जदू साई मिया मीर जी ने सुनी ताँ उहो ततकाल ही गुरु जी पास आए। अते आप जीर सिरीर नुँ इनने कश्ट विच वेख के कहा गुरु जी एकी खेड कर रहे हो। गुरु जी ने कहा एक करतार दे हुकम अंदर खेड हो रही है किसे दा कुझ वस नहीं। सानू अपने मालक प्रभु दा पाना मिठा करके मनना चाईदा है। गुरु जी पासों ए शांती अते अडोलता दे बचन सून के मिया मीर जी अह चर्ज रह गई। गुरु जी पास आणके अपनी गल मनान वास्ते आख्या। पर जद फिर भी गुरु जी ने उस दी गल ना मननीता उसने कहा आज तो आनू मोई होई गाउं दे कच्चे चमडे विच मड़या जावेगा तुसी त्यार हो जावो। उस दी गल सून के गुरु जी ने कहा पहला असी रावी नदी विच इशनान करना चाउंदे हां फेर जो तो अड़ी मर्जी है सो कर लेना। गुरु जी दी एहे गल सून के चंदू बड़ा खोश होया कि इना दे शाल्या नाल सड़े होय स्रीर नू जदू नदी दा ठंडा पाणी लगे गातां एहे होर वी दोकी होनगे चंगा है इनानू इशनान दी आग्या दे दिती जावे। इही सोच विचार के चंदू ने अपने शपाईया नू कहा की जाओ आज इनानू रावी विच इशनान करा लियाओ। तद गुरु जी अपने पाँच साथी सिखा नू नाल लेके शपाईया नाल रावी उत्ते पोंच गे। गुरु जी ने नदी दे कनारे उत्ते बैठके चादरे दी बुकल मारके जबजी सैवजा पाठ करके पाई लंगा आदी सिखा नू आख्या की होन साधी परलोग गमन दी त्यारी है। तुसी शिरी हर गोबी सैव जी नू तिर्ज देनी अते कैना की सोक नहीं करना करतारद पाणा मनना। उसु परंत गुरु जी रावी नदी विच परवेश करके अपना स्रीर त्याग के ती मई 1602 नू साचखंड जाबराजी। गुरु जीर जोती जो सुमावन दा सारी शेहर विच बड़ा शोक मनाया गया। गुरु जीरी स्रीर त्यागन दे अस्थान ते लोहोर केले पास विदुमान है। कि गुरु जी दी बानी दा सिमरन करो। गुरु जी लोक पलाई अते परुपकार दे ब्यंत कम करके अपने बैकुट तामनू गये हान। उन्हादा सोक करना उचित नई है। सोक उन्हादा करना उचित हुन्दा है जड़े अपनी सारी उमर जगदे पोग विच लगगे सत संग अते नाम सिमरन तो बिना ही बतीत कर जान दे हान। इस तरह पाई बुड़्डा जी ने सबनू समझाब जाके तिर्जी दिती अते सांत करके बठाया। सो प्यारी सास संक जी इस विडियोन लाइक करो शेर करो आते कोमेंट बॉक्स विच तान तान शिरी गुरू अर्जन देव जी जुरूर लेखो।